Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए स्वेटर का बहुत ही ब्यूटीफुल पैटर्न लेके आई हूँ। ये बनाना बहुत इजी है। ये टू रो पैटर्न है, यानी दो सिलाई वाला डिज़ाइन है। अब मैं इसको बनाना स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले मैंने पैटर्न का एक छोटा सा बेस बना लिया है। पहला फंदा इसको स्लिप कर लिया, इसको बिना बुने ही उतारना है। आगे धागा अपनी साइड को करके, ये पैटर्न की फ्रंट साइड है। आगे वाले फंदे को ऐसे बिना बुने ही उतार लेना है और इसको फ्रंट साइड को उल्टा उतारना है। फिर धागा इसको बुनना नहीं है, फिर धागा बैक साइड को ले जाना है। आगे वाला फंदा इसको सीधा निकालना है। ये धागा अपनी साइड को ले आके आगे वाले फंदे को बिना बुने ही उतार लेना है। फिर धागा बैक साइड को ले जाना है। आगे वाला फंदा इसको सीधा बुनना है। फिर धागा अपनी साइड को, ये पैटर्न की फ्रंट साइड है और ये बैक साइड है। जब धागा फ्रंट साइड को ले आते हैं तो फंदे को बिना बुने ही स्लिप कर लेते हैं ऐसे। फिर धागा बैक साइड को ले जाना है, आगे वाला फंदा सीधा बुनना है। ये पूरी सिलाई में ऐसा ही बनता रहेगा। फ्रंट साइड को धागा ले आना है और फंदे को बिना बुने ही स्लिप कर लेना है। फिर धागा बैक साइड को लेके जाना है और आगे वाला फंदा सीधा बुनना है। ये पैटर्न लेडीज, किड्स, जेंट्स सभी की स्वेटर में डाला जाने वाला डिजाइन है। अगर आप इसको किसी और प्रोजेक्ट में भी डालना चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं। अब ये सेकंड रो बैक साइड। सबसे पहले आप बॉर्डर बना लेना है और उसके ऊपर सिंपल दो सिलाई लगानी है, सीधी और उल्टी, और उसमें ही आप जितने फंदे बढ़ाना चाहते हैं उतने बढ़ा लें। फिर पैटर्न स्टार्ट करें।
अब ये सेकंड रो बैक साइड, पहला फंदा इसको स्लिप कर लिया। आगे जो हम फंदा फ्रंट साइड को बिना बुने ही उतार रहे थे उसको सेकंड रो में भी बिना बुने ही उतारना है। धागा बाहर की तरफ को करके आगे वाला फंदा इसको, ये बैक साइड है, उल्टी साइड है, तो इस फंदे को उल्टा ही स्लिप कर लेना है और धागा फिर ऐसे अपनी साइड को ले आना है। और जिस फंदे को हम बुन रहे थे उसको बैक साइड में भी बुन लेना है ऐसे। फिर धागा बाहर की तरफ को करके आगे वाला फंदा इसको बिना बुने ही उतार लेना है। फिर धागा अपनी तरफ को ले आके ये डिजाइन की बैक साइड है। फिर जिस फंदे को हम फर्स्ट रो में बुन रहे थे उसको सेकंड रो में भी बुनना है ऐसे। फिर धागा बाहर की तरफ को ले जाके आगे वाला फंदा इसको उल्टा ही सिलाई के ऊपर ऐसे लेना है और धागा फिर घुमा के ले आना है। फिर आगे वाले फंदे को इसको भी बुन लेना है। ये पूरी सिलाई में ऐसा ही बनता रहेगा। ये सिर्फ टू रो पैटर्न है। और बुनने में भी बहुत ही आसान है। ये हमारी टू रो कंप्लीट हो गई है। ये पैटर्न सिर्फ दो सिलाई वाला है। इसके ऊपर दो सिलाई यानी टू रो सिंपल लगानी है, एक सीधी लगानी है, एक उल्टी लगानी है। फर्स्ट फंदा इसको बिना बुने ही उतार लिया, आगे वाला फंदा इसको सीधा बुन लिया, इससे आगे वाले को भी सीधा बुन लिया। ये पूरी सिलाई में सीधे सीधे ही फंदे बनेंगे। इसमें आप टू रो पैटर्न डाल के टू रो सिंपल लगानी है। ये सीधी सिलाई होगी। अभी आगे की उल्टी सिलाई है, ये बैक साइड है।
ये अब टू रो सिंपल लग गई है। अब इसके बाद भी इसके ऊपर टू रो वाला पैटर्न पड़ना है। जैसे हमने फ़र्स्ट और सेकंड रो में डाला है, वैसा ही डालना है। इसको अब मैं थोड़ा सा डाल के बता देती हूँ। हाँ ये जो दो सिंपल सिलाई लगाई है, इसके ऊपर थोड़ा चेंज होने वाला है। अब जिस फंदे को हमने पहले बिना बुने ही उतारा था, इसको बुन लेना है और धागा अपनी साइड को ले आके और इस वाले फंदे को हमने नीचे पहले फ़र्स्ट और सेकंड रो में बुना था, अब इसको नहीं बुनना है। अब इसको ऐसे ही उतार लेना है। आगे वाला फंदा सीधा बना सिर्फ़ ये दो सिलाई वाला पैटर्न है, लेकिन जो बीच में हम टू रो सिंपल लगा रहे हैं और जो आगे फिर ये चार सिलाई होगी, जो फिफ्थ रो है, उसमें थोड़ा चेंज होना है। जिस फंदे को हमने फ़र्स्ट सेकंड रो में बुना है, उसको नहीं बुनना है। जैसे धागा अपनी साइड को ले आके इस फंदे को हमने फ़र्स्ट और सेकंड रो में बुना है, अब इसको फिफ्थ रो में जाके नहीं बुनना है। और जिसको नहीं बुना था, उसको अब बुन लेना है। पांचवी सिलाई में जाके ये बस यही चेंज हुआ है, जो फंदा हमने फ़र्स्ट और सेकंड रो में नहीं बुना है, उसको ऊपर जाके बुनना है और जिसको बुना था उसको ऊपर जाके नहीं बुनना है। उसमें धागा ऐसे लपेट के फ्रंट साइड को ले आना है, फिर बैक साइड को लेके जाना है। अब जो इसकी बैक साइड है, वो भी ऐसे ही बुने जाएगी। जैसे सेकंड रो बुनी है, वैसे ही बुननी है। जो फंदा हमने पिछली सिलाई में नहीं बुना है, उसको बिना बुने ही उतार लेना है और धागा फ्रंट साइड को या बैक साइड को करके बाकी का अगला फंदा बुन लेना है।
टू रो पैटर्न यहाँ पड़ गया, बीच में दो सिंपल सिलाई लगी है, इसके ऊपर भी टू रो पैटर्न पड़ गया है। अब आप समझ गए होंगे। अगर आपको मेरा बनाया हुआ डिज़ाइन पैटर्न पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पे नए नए हैं तो भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.